सब्सक्राइब करें साइंस विएस चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिलते रहें साइंस और मैट्स के सूपर वीडियो तो चलिए अब हम आ गए अपने एक्सराइज 4a की तरफ हमारा जो चैप्टर चल रहा था अभी हम लोगों ने इंट्रो वीडियो देख लिए क्वेशन आपके सामने लिखे हुए इक्वेशन बोल रहे सरे लिकिन यह चैनल रहे लेकिन यह यह क्वाड्रिटिक वडियुएं यह disparisa करेंं कि देखिए उसका स्टेंडर्ड फॉर्म क्या था अपने पास अगर दिखे तो वह हमारा क्वादर रिक्विशन हो जागा फर्स नमर देखते हैं सर देखिए यहाँ क स्टेंडर्ड फॉर्म है उसको सै। ऑर थीक है समझे नहें हो जागा खीक है अब देखिए यह वाला वाला सी आपने lesser रेज pierwsze तो यह हमारा quadratic equation हो गया, क्योंकि अपने standard form को satisfy कर रहा है, हाँ, और एक चीज़ इसमें a बस 0 नहीं होना चाहिए, 0 के equal नहीं होना चाहिए, बाकी सब सही है, ठीक है, ठीक है, फिर से एक बार बता देतें, quadratic equation है क्या, सर एक ऐसा equation है, एक ऐसा equation है, terms का addition और subtraction है, जिसमें किसी भी variable पर square लगा हो, कोई भी एक जो term हो, वो square किया हो, squared किया हो, तो उसी को हम लोग क्या बल देते हैं, quadratic equation बोलते हैं, ठीक है, हाँ, चलिए, अब थर्ड नमबर देखते हैं, सर देखें फिर से, क्या है, ax square plus bx plus c अपना constant है, दिया हुआ है, तो यह भी हमारा quadratic equation हो गया, सर, ठीक है, सर, क्या ही दिक्कत है, सर, बोलते जाएं, यह होते जाएगा, बस four number देखिए, फिर से ax square plus bx minus c, यह भी हमारा quadratic equation हो जाएगा, ठीक है, बिलकुल, सर, बस आपको यह जो general term है, इसको याद रखना है, और solve वगएरा कुछ निए करना है, देख के बनाना है, बस, अब देखिए फिर से, यहां देखिए, एक जाएगा 1 है, तो 1x square, ax square minus bx, ठीक है, सर, इतना सा ठीक है, minus क्या है, सर, x to the power, root है ना, तो half हो गया, x to the power क्या हो गया, इसको हम क्या लिख सकते है, इसको लिख सकते है, x to the power, half है ना, तो power half आ गया, सर, ऐसा कहीं है, यह कहीं पे subtract addition होगा, क्या, नहीं होगा, सर, यह अलग ही अपनी दुनिया में घूम रहा है, इसलिए हमारा, यह quadratic equation नहीं होगा, आप बोलेगा, सर, बस इतनी सी ही बात है, ठीक है, हाँ, चलिए अब six number बनाते है, देखिए सर, अब आप बो क्या हो जागा, multiply हो जागा, तो x into x, x square, oh sorry, square मैंने पहले लिख दिया है, minus क्या है, सर, अपने पास six है already, और नीचे LC, हम लोगों को ने क्या लिया, x आया, और यहां पे is equal to three है, कोई दिकत, कोई दिकत किसी को अगर है, तो अभी बता जे, मैं छोड़ दूँगा बनाना, नहीं है ना, चलिए सर, ठीक है, अब देखिए, यह इधर divide में जाएंगे, multiply में तो यह हो गया, x square minus six is equal to three x, अब देखिए सर, यह 3 इधर plus में जाएंगे, minus में satisfy किया कि नहीं, बिल्कुल किया सर, ax square minus, यह देखिए, c आ गया हमारा यह, और यह bx है, जो कि इधर आएगा, उधर zero बचेगा, समझ में आया, आई रहा होगा, उतना solve करने का देखिए, चलिए सर, आगे बनाते हैं, कौन सा, यह वरा बनाते हैं, देखिए, तो यह हमारा क्या है, यह हमारा quarter equation है, ठीक है, हाँ, tick cross लगा रहे हैं, बिल्कुल लगा रहे हैं, चलिए सर, इसको मिटाते भी जाते हैं, थोड़ा सा, ताकि space हमारे पस रहा है, सर, जिंदगी में और board पे, दोनों जागा space का बहुत दुख है, सर, चलिए, question number seven देखते हैं, अपना क्या कहते है, सर, फिर से बोलिए का, आपकी simplify कर दिए, सर, आपने अभी तो किया, ठीक है, सर, कर देते हैं, देखि plus two is equal to x into x square x cube हो जाएगा, सर, अभी आप जोड़ से बोलें, नहीं, सर, नहीं, यह हमारा quadratic equation नहीं है, क्यों नहीं है, क्यों नहीं है, सर, क्योंकि इसमें क्या आगया, x cube आगया, ठीक है, सर, कोई दिक्कत, नहीं, सर, क्या ही दिक्कत होगा, अब देखिए, next बनाते हैं, द यह भी हमार quadratic equation, कभी नहीं होगा, सर, कतापी नहीं होगा, ठीक है, हाँ, 9 number देखते हैं, सर, 9 number भी बहुत असान होगा, अपना, क्यों होगा, सर, क्यों कि देखने से लग रहा है, हला, क्या देखने से लग रहा है, कि A plus B का whole cube है यहाँ पे, ठीक है, अब आप बोलेगा, सर cube है न, तो नहीं होगा, सर, मार देते हैं, क्रॉस इस में मारते हैं, नहीं सर, ऐसे ही थोड़ी, solve कर देते हैं, A plus B का whole cube क्या होता है, A plus B का whole cube होता है, A cube, plus B का cube, यानि कि 2 का cube, 2 का cube, A direct लिखते है, A cube, plus B cube, plus 3A square B, A square B, यानि कि X का square, into B, तो अब लिखना पड़ेगा, इत A into B का square, B का square, यानि कि 2 का square, 4, अब is equal to में हमारा है, क्या is equal to में है, X cube minus 8, अगर आप इसको solve कर पारे हैं, तब copy paste को अगर एक line में आप लिखेगा, तो आपको पता लगेगा, कि यह इदर plus में है, यह इदर plus में है, यह इदर आएगा, तो minus में होगा, तो X cube का X cube से cancel out हो और अब यह आपके पास क्या बचेगा, देख लिजे, करके इसको पक्ता असर, quadratic equation निकल का आएगा, ठीक है, तो यह हमारा क्या है, यह हमारा quadratic equation होगा, अब बुलिएक इसर, क्या क्या कर दिया, solve कर दे, क्या कर देते हैं, तो 8 है, इधर minus में 8, 8, 16 हो जाएगा, यहाँ पे 3 simplify करना पड़ेगा, इसको यहीं पर करता है, मैंने space इसलिए छोड़ा हुआ है, ताकि मैं simplify कर सकूँ, इससे मिटाना पड़े जादा, अब देखिए, multiply कीजिए, 2, 3, 6, x x x x x square, बिल्कुल सर, satisfy करने लगा, अभी से ही है तो, है ना, हाँ सर, अब यह, 2, 2, 4, x है तो x लगा दीजिए, 3, 2, 6, x नहीं है, तो मत लगाइए, है ना, सर, क्या दिक्कत है, अब देखिए, इसको पहले multiply कर देखिया, ठीक है, 6 x x, 6 x 6, अब यह पूरा multiply होगा, x x-2 से, ठीक है, समझ माया, बिल्कुल आ रहा होगा, क्या दिक्कत है, अब देखिए, अब यह, 6 x x x x square, 6 x 1 6, plus, plus है, नहीं, minus हो जाएगा, क्यों, सर, क्योंकि 6 x 2 है, minus है, तो 12 x, minus 12 x हा जाएगा, यह ठीक है, सिंप्लिफाइए, सर, आप भी कर सकते है, आपने सिसलिए लिले कर रहे हैं, अब देखिए, 6 x x तो 6 x, अब 6 x 2, minus 12, ठीक है, बिल्कुल सर, अब देखिए, इधर क्या है इधर है, 6 x square, plus, 4 x, plus, 9 x, plus, 6, अब देखिए, सर, इधर भी plus में 6 x square, उधर भी 6 x square, प्लस में, दोनों क्या हो गया, सर, cancel out हो गया, क्योंकि देखिए, इधर plus में, इधर आगे, minus ही हो तो होगा, अब देखिए, सर, 6 x square, अपना x square वारा term, cancel out हो चुका है, अल्रीडी, तो यह हमारा quadratic equation नहीं होगा, सर, समझ में आया, बिल्कुल आ रहा होगा, क्या ही है, सर, अब अगला बनाते है, 11 number, sorry, 11 number में क्या है, कि x plus 1 upon x का whole square, तो इसको solve करना पड़ेगा, a plus b का whole square है, तो a square, plus b square, plus 2ab होगा, आप इसको जब solve कीज़ेगा, तो यह क्या है, a क्या है, x है, into b क्या है, हमारा 1 upon x है, x, x cancel हो जागा, 1 ही बचेगा, मतलब 2 ही बचेगा, है ना, इसलिए मैंने square से लिखा, और 1 का square, 1 ही होता है, x square से लिखा, ठीक है, हाँ, is equal to क्या है, यह से into होगा, क्या हो जागा, 2x plus 1 upon x plus 3, ठीक है, हाँ, अब अगर आप इसको solve कीज़ेगा, तो आ और जब आप यहाँ पे x to the power 4 आचुका है, आप देखिएगा, कि जब इसका LCM लेंगे, तो यह से into होगा, 2 into 2, 4 हो जाएगा हमारा, तो यहाँ पे 4 आगया, और यहाँ पे square आगया, तो आप समझ सकते हैं, कि हमारा quadratic question कभी नहीं होगा, सर, quadratic मतलब ही है, हमारा यहाँ पे क